दोस्तों, uae एंड bangladesh के बीच में जो पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला आज शाम के साढ़े सात बजे से खेला जाएगा, कहाँ पे? Dubai international cricket stadium Dubai के ग्राउंड पे। इस Video में हम इस मैच को डिटेल में एनालिसिस करेंगे, पिच रिपोर्ट जानेंगे, रीसेंट मैचेस देखेंगे इस वेन्यू पे कैसे कैसे खेले गए थे, प्लस दोनों टीम्स के head to head record, playing 11 with batting order और हर एक प्लेयर का रीसेंट फॉर्म के हिसाब से हम प्लेयर को अपने स्मॉल लीग के एंड ग्रैंड लीग के टीम में लेने का कोशिश करेंगे। बाकी इस मैच का फाइनल अपडेट आपको मिलेगा हमारे Telegram चैनल पे टॉस के बाद, जिसका लिंक इस Video के कमेंट सेक्शन में जाएंगे ना दोस्त, एकदम ऊपर जो पिन कमेंट आपको दिखेगा वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं। दोस्त, अगर आप पहली बार हमारे YouTube Channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube Channel को SUBSCRIBE करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पे ये वाला साइन पे अगर आप क्लिक करते हैं ना, आपको नीचे लेके जाएगा। यहाँ पे Telegram चैनल का लिंक पिन किया हुआ है, इस नीले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे आप सीधे हमारे Telegram चैनल पे पहुँच जाएंगे दोस्त। अच्छा, दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ना आज तक 204 टी ट्वेंटी मैचेस खेले जा चुके हैं। एवरेज स्कोर बैट फर्स्ट 158 का है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 134 का है। डिसेंट स्कोरिंग ग्राउंड आप कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग मैचेस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे, एकदम 200 के ऊपर ही देखने को मिलेगा, इसका भी गारंटी नहीं है। लगभग 160 टू 175 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस वेन्यू पे दोनों टीम्स का रिकॉर्ड चेकआउट करेंगे तो uae 7 मैचेस खेले हैं जिनमें से 6 मैचेस हारे हैं, bangladesh 2 मैचेस खेले हैं, दोनों के दोनों हारे हैं इस वेन्यू पे, ठीक है। रिसेंट मैचेस आप चेकआउट करेंगे जो कि इस वेन्यू पे खेला गया है। एकदम लास्ट वाला मैच जो इस वेन्यू पे खेला गया था ना, वो एशिया कप 2022 का फाइनल ही था, जो कि आपने भी देखा होगा श्रीलंका एंड पाकिस्तान के बीच में, जहां पे 171 का टारगेट था बट चेज नहीं हुआ था। वो तो एक हाई प्रेशर गेम था इसलिए चेज नहीं हुआ, नहीं तो पिछले 10 मैचेस आप उठा के देखेंगे ना तो 7 बार बैटिंग सेकंड करने वाला टीम जीता है, 3 बार बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता है। तो हो सकता है इस मैच में भी जो भी कैप्टन टॉस जीतेंगे बैटिंग सेकेंड मतलब चेस करना ही प्रेफर करेंगे। और पूरे एशिया कप में अपने वो ट्रेंड देखा था कि टॉस जीत के कैप्टन्स बॉलिंग फर्स्ट करने का प्रेफर कर रहे थे एंड चेस करके जीतने का कोशिश कर रहे थे, ठीक है। रिसेंट मैचेस अगर आप उठा के देखेंगे, यहाँ पे 171 का टारगेट था, पेसर्स को 10, स्पिनर को 6 विकेट। 124 आसानी से चेस हुआ, स्प-, अ, स्पिनर को 7, पेसर्स को भी 7। यहाँ पे 212 पे 2 इंडिया एंड अफगानिस्तान के बीच में जो मैच हुआ, जहाँ पे पेसर्स 8 विकेट निकाले थे, स्पिनर 2 विकेट निकाले थे। 174 का टारगेट था, यहाँ पे चेस हो गया, पेसर्स को 7 विकेट, स्पिनर को 5 विकेट। 184 भी चेस हो गया, पेसर्स को 10, स्पिनर को 4। 192 चेस नहीं हुआ, पेसर्स 4 विकेट, स्पिनर 2 विकेट। 147 आसानी से चेज हुआ, पेसर्स 12, स्पिनर 3।
106 आसानी से चेज हुआ, पेसर्स 4, स्पिनर 5, 173 भी आसानी से चेज हुआ एंड 177 भी आसानी से चेज, चेज हुआ था। तो पिछले 10 मैचेस को उठा के देखेंगे तो पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में 41 विकेट्स मिले हैं तो सेकेंड इनिंग में 30 विकेट मिले हैं। वही स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में सिर्फ 19 विकेट, सेकेंड इनिंग में 21 विकेट। ओवरऑल आप पेसर्स का डोमिनेशन इस वेन्यू पे देख सकते हैं। ऑब्वियसली बांग्लादेश एंड uae के बीच में ज़्यादा head to head matches T twenty sector में आपको नहीं दिखेगा। सिर्फ एक ही मैच खेला गया था जो खेला गया था 2016 को। उनमें से कुछ प्लेयर अभी भी खेल रहे हैं और इस टीम का पार्ट है, जैसे कि सोमो सरकार 21 किए थे, शकीब अल हसन जो कि अभी इस टूर पे नहीं है 2 विकेट, मुस्तफिजुर रहमान 2 विकेट निकाले थे, तस्किन अहमद 1 विकेट निकाले थे। uae सिर्फ 82 पे ऑल आउट हो गया था, बट तब uae का टीम थोड़ा सा अलग था, अभी थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है, ठीक है। अच्छा, uae टीम का playing 11 with batting order checkout करेंगे। देखो यहाँ पे इनके तरफ से चिराग सूरी एंड मोहम्मद वसीम ही ओपनिंग करेंगे। इनके स्टेबल ओपनिंग पेयर है, दोनों ही राइट हैंड बैटर्स है। तो ओपोनेंट टीम का अगर कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है जो कि एक मैचअप बना सकते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पावर प्ले में आपको डालते हुए दिख सकते हैं। कौन? बांग्लादेश के तरफ से नासुम अहमद, जिनका, अ, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स एक्शन है, वो आ सकते हैं सीधे सीधे पावर प्ले में इन दोनों बैटर्स को काउंटर करने के लिए। ये बात आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। अच्छा, कौन किस तरीके का प्लेयर है और किन का फॉर्म कैसा चल रहा है, सब कुछ आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। नंबर 3 पे इनके विकेट कीपर बैटर वृत्त अरविंद खेलते हैं। तीनों ही टॉप ऑर्डर में काफ़ी अटैकिंग प्लेयर हैं, स्पेशली मोहम्मद वसीम जो काफ़ी अटैक करके खेलना पसंद करते हैं। हालांकि चिराग सूरी एंड वृत्त अरविंद कंपेरेटिवली थोड़ा सा इनिंग को बिल्ड करने में ज़्यादा फोकस करते हैं, बुरा बॉल मिले तो ये भी अटैक करते हैं, ठीक है। सीपी रिजवान टीम के कैप्टन है, लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, बट आप इनसे बॉलिंग का उम्मीद ना ही करो, बहुत ही ज़्यादा पार्ट टाइम डालते हैं, वो भी डोमेस्टिक में। But recent form with the bat ठीक ठाक है, ठीक है। Aryan Lakra left hand batter, left arm orthodox spinner है, ये, ये एज अ हिटर खेलेंगे नंबर 5 पे। बसिल हमीद टीम के one of the main allrounders में से आते हैं। रिसेंट फॉर्म आप देख ही सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से डिलीवर करते हैं, both with bat and ball. यहाँ पे 6 रन 3 विकेट, 9 रन 1 विकेट, 38 रन 1 wicket, one of the best captain vice captain option, चाहे स्मॉल लीग में ले लीजिए या फिर ग्रैंड लीग में, ठीक है। काशिफ दाऊद का क्या है, जैसे कि भुवनेश्वर कुमार नए बॉल के साथ 2-3 ओवर डालेंगे, वही काशिफ दाऊद नए बॉल के साथ uae की तरफ से 2-3 ओवर्स डालते हैं, ठीक है। अगर इनको शुरुआत में विकेट मिल गया तो इनको 4 ओवर कंप्लीट मिलेंगे। अगर शुरुआत के 2 ओवर्स में ही ज़्यादा मार इनको पड़ गया फिर इनको 4 ओवर कंप्लीट नहीं मिलते हैं। ये बात आपको ध्यान रख के चलना है। ये बात और एक चीज़ पे डिपेंड करेगा कि उस प्लेइंग 11 में कितने बॉलर्स खेल रहे हैं। अगर 5 मेन बॉलर्स के साथ uae टीम जा रहा है तो काशिफ दाऊद से 4 ओवर कंप्लीट करवाया जाएगा, चाहे शुरुआत में मार पड़े या ना पड़े। अगर, अ, उनके पास six bowling option, second, uh, seventh bowling option है तो शायद काशिफ दाऊद से उसके बाद ओवर्स ना करवाया जाए, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं उनके एक्स कैप्टन अहमद रज़ा, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, काफ़ी अच्छा कर सकते हैं और इनका जो रीसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं हमेशा विकेट्स में रहते हैं, एक से दो विकेट निकाल के आपको देते ही हैं। जुनैद सिद्दीकी है, right hand batter and right arm medium fast, यहाँ पे ठीक ठाक विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। ये भी नए बॉल के साथ डालते हैं और मिडिल ओवर्स में डालते हैं, एक एक आधा ओवर ये डेथ में डालते हैं, बट डेथ में इनका ज़्यादा रोल नहीं रहता। डेथ में जो बॉलर इनके तरफ से मेन डालते हैं वो है ज़ाहुर खान, ठीक है ना, ये डेथ बॉलर स्पेशलिस्ट है। पावर प्ले में एक ओवर डालेंगे, मिडिल ओवर में अगर विकेट ना गिरे तो विकेट गिराने के लिए एंड पार्टनरशिप ब्रेक करने के लिए ज़ाहुर खान को लाया जा सकता है, बट डेथ में इनका दो ओवर पक्का है, ठीक है, तीन ओवर भी हो सकता है। सबीर अली है लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट, ये खेल सकते हैं, या फिर इनके जगह जो फर्स्ट नाम है बेंच पे कार्तिक मायप्पन, जो कि लेग ब्रेक बॉलर है, इनको भी लेके आया जा सकता है। बट इस वेन्यू पे पेसर्स ज़्यादा अच्छा करते हैं स्पिनर्स से, तो मुझे नहीं लगता मायप्पन खेलेंगे, बाकी टीम मैनेजमेंट के ऊपर है। ज़वर फरीद है, ये एज एन ऑलराउंडर खेलते हैं हमेशा। बाकी आयान अफजल खान जो कि टॉप ऑर्डर प्लेयर हैं, अलीशन सरफू नंबर तीन के प्लेयर हैं, हर एक प्लेयर का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। सुल्तान अहमद नंबर छः नंबर सात पे बैटिंग करेंगे और खेलेंगे तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। अहमद रजा ऑलरेडी एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो मुझे नहीं लगता सुल्तान अहमद को उतना मौका मिलेगा। फवाद नवाज है जो कि टॉप ऑर्डर बैटर हैं, संचित शर्मा इनके one of the main pacers, but मुझे नहीं लगता प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा। आदित्य शेट्टी है और एक leg break bowler, Meiyappan first leg break bowler है एंड फिर आदित्य शेट्टी आते हैं, ठीक है। अच्छा, तो uae टीम से चार चार ओवर कौन डालने वाले हैं ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, ज़ाहुर खान और अहमद रज़ा लगभग चार चार ओवर डालेंगे ही डालेंगे। जुनैद सिद्दीकी भी आप मान के चलो कि चार ओवर डालेंगे। यहाँ पे सबीर अली और यहाँ पे काशिफ दाऊद मिलके लगभग पाँच से छः ओवर डालेंगे। तो यहाँ पे तो चार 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 बारह ओवर्स हो गए, ठीक है। यहाँ पे अहमद रज़ा चार ओवर, यहाँ पे जुनैद सिद्दीकी चार ओवर, ज़ाहुर खान चार ओवर, ये बारह ओवर, और ये दोनों मिलके अगर पाँच से छः ओवर डाल गए तो सत्रह से अठारह ओवर हो गए। बाकी जितने ओवर्स रह गए हैं ना वो बसील हमीद डालते हैं, जो कि आपको नंबर छः पे दिखेंगे, ठीक है। बाकी बांग्लादेश टीम का playing 11 with batting order and players का रिसेंट फॉर्म आप चेकआउट करेंगे तो ऑब्वियसली इनके तरफ से इनके स्टार प्लेयर शकीब अल हसन नहीं है, जो कि सीपीएल में खेल रहे हैं फिलहाल। लीटन दास के साथ मेहदी हसन मिराज ओपनिंग कर सकते हैं। अब देखो, बहुत बार बांग्लादेश टीम ने कहा है कि शब्बीर रहमान को एज एन ओपनर हम देखना चाहते हैं, वो भी ओपनिंग कर सकते हैं, but as an pinch hitter, जैसे कि वेस्ट इंडीज़ टीम से या फिर किसी भी फ्रेंचाइज से सुनील नारायण ओपनिंग करते हैं एज ए पिंच हिटर, तो उस वो भी यूज़ कर सकते हैं ये मेहदी हसन मिराज को as a pinch hitter opener, ठीक है। फिलहाल लीटन दास तो ओपनिंग करेंगे ही, रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, 81 not out, 13, 56, 32, 50, 32 not out, तो बहुत ही बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन बन जाते हैं। स्पेशली लीटन दास अगर चेस करते हैं तो ज़्यादा अच्छा करते हैं, कैरियर एवरेज भी इनका चेस करते हुए ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। मेहदी हसन मिराज भी ठीक ठाक बैटिंग से परफॉर्मेंस किए हैं रिसेंटली एशिया कप में, both with bat and ball आप देख सकते हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग एंड ओपनिंग सॉरी विकेट्स में निकाल रहे हैं, ठीक है। नजमुल हुसैन शांतो एक 38 किए हैं, उसके पहले एक 0 किए थे, फिर 16, 19, 37, इनकंसिस्टेंट है, इसीलिए मैं स्मॉल लीग में उतना प्रेफर नहीं करूंगा, बट ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। शब्बीर रहमान एक 62 किए हैं, एक 3 5 36 90, ये 36 90 38 ये डोमेस्टिक सीजन जो खेले थे बांग्लादेश में वहीं का परफॉर्मेंस है, ठीक है। आफीफ हुसैन टीम के वाइस कैप्टन है, one of the best captain vice captain option. अगर बांग्लादेश टीम बैट फर्स्ट करते हैं, नीचे आके बहुत बढ़िया फिनिश किए हैं, एशिया कप में भी 85 नॉट आउट, 39 41, आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया परफॉर्मेंस है। बट नंबर 5 पे खेलेंगे, अगर बांग्लादेश सेकंड बैटिंग करता है तब इनको प्रेफर मत कीजिएगा as an captain vice captain, but अगर बैटिंग फर्स्ट करता है बांग्लादेश तो ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं सेकेंड इनिंग में, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट छुपा रुस्तम पिक आपके लिए बन सकते हैं, ठीक है। मुसद्दिक हुसैन रिसेंटली एशिया कप में बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस किए हैं, 2 मैचेस खेले थे, एक में 24 नॉट आउट, एक में 48 रन्स और एक विकेट। पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं, राइट आर्म ऑफ ब्रेक, ठीक है। बट इनके तरफ से main right arm off break कौन होंगे, मेहदी हसन मिराज, ठीक है। यहाँ पे नूरुल हसन है टीम के captain and wicket keeper batter, ठीक है ना। रीसेंट फॉर्म इनका भी अच्छा है, बट नंबर 7 पे खेलेंगे। अगेन अगर बांग्लादेश बैटिंग फर्स्ट करता है तो एज ए डिफरेंशियल पिक आप ले सकते हैं, नहीं तो लीटन दास ही विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके लिए सही रहेगा, ठीक है। मोहम्मद सैफुद्दीन आपके तरफ से दिखेंगे जो कि राइट आर्म मीडियम फास्ट है। इनका मेन जो अस्त्र है ना वो है out swinging, out swinging deliveries. Out swinging deliveries काफ़ी अच्छा डालते हैं, रीसेंट फॉर्म भी इनका काफ़ी अच्छा है। ये थोड़ा बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, एज अ पावर हिटर खेलते हैं, ठीक है ना। उतना ज़्यादा बैटिंग से आप इनसे एक्सपेक्ट ना ही करो, बट बॉलिंग से ये 2-3 विकेट निकाल के आपको आराम से दे सकते हैं। स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं नए बॉल के साथ फ्रेश पिच पे काफ़ी इफेक्टिव हो सकते हैं, प्लस डेथ ओवर्स में भी ये डालेंगे, ठीक है। Nasum Ahmed left arm orthodox, video के बिल्कुल शुरुआत में ही मैंने आपको कहा था और कुछ देर पहले भी मैंने आपको कहा है कि नसुम अहमद बहुत इंपॉर्टेंट होंगे अगर पावर प्ले में डालते हैं तो, क्योंकि सामने टॉप 3 में 3 राइट हैंड बैटर्स है और उनके सामने एज अ मैचअप ये पावर प्ले में डाल सकते हैं, ठीक है। मिडिल ओवर्स में तो ये डालेंगे ही। मुस्तफिजुर रहमान टीम के मेन डेथ बॉलर होंगे अलॉन्ग विद इबादत हुसैन। क्यों इबादत हुसैन? क्योंकि रिसेंटली एशिया कप में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं और डोमेस्टिक सीजन भी इनका काफ़ी अच्छा गया था, ठीक है। बेंच में आपको तस्किन अहमद दिख सकते हैं, अगर इबादत हुसैन नहीं खेलते हैं तो तस्किन अहमद ही खेलेंगे, लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट होंगे। फिर हसन महमूद है जो कि right arm medium fast bowling allrounder आप कह सकते हैं। फिर यासिर अली है टॉप ऑर्डर के बैटर। मेहदी हसन है, ये मेहदी हसन मिराज नहीं है, नॉर्मल मेहदी हसन है, ठीक है ना, जो कि नंबर 7 तक बैटिंग करते हैं और राइट आर्म ऑफ ब्रेक डालते हैं। बेंच में और आपको रिशाद हुसैन देखेंगे जो कि लेग ब्रेक बॉलर है। शरीफुल इस्लाम है, ये बंदा अगर खेलता है आपको स्पेशल अटेंशन देना है। हाँ मानता हूँ एशिया कप इनका उतना खास नहीं गया है, बट बहुत ही ज़्यादा talented left arm medium fast bowler है जो कि वेरिएशन ऑफ पेस पे काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हैं। अगर खेलेंगे डेथ ओवर्स में ये भी डालेंगे, ठीक है। Soumya Sarkar needs no introduction, आपको पता ही है, जो बंदा बांग्लादेश क्रिकेट को फॉलो करता है शोमो सरकार बहुत दिन से खेल रहा है, राइट आर्म मीडियम फास्ट है, टॉप ऑर्डर के बैटर हैं। अगर खेलेंगे बहुत ही important captain vice captain option भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं।
दोस्तों फिलहाल मेरा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बना है जहां पे कैप्टन वाइस कैप्टन मैं देना चाहूँगा। इधर से मेहदी हसन मिराज जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं, प्लस चार ओवर कंप्लीट डालेंगे, राइट आर्म ऑफ ब्रेक। अगर ये ओपनिंग नहीं करते हैं, टॉस के बाद पता चलता है, तो कैप्टन मेरे होने वाले हैं लीटन दास जो कि इस बैटिंग फ्रेंडली पिच पे काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। वाइस कैप्टन मैं बसिल हमीद को देना चाहूँगा जो नंबर चार नंबर पाँच पे बैटिंग भी कर लेंगे और right arm off break bowling भी डाल लेंगे, ठीक है ना। आप सीवीसी रिवर्स भी कर सकते हो, इनको कैप्टनशिप देके इनको वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर Mehidy Hasan Miraz opening plus bowling दे रहे हैं तो मेरे हिसाब से बेस्ट कैप्टन ऑप्शन, क्योंकि बांग्लादेश हल्का सा स्ट्रॉन्ग टीम है, हालांकि शकीब नहीं है, फिर भी मैं ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम बांग्लादेश को ही मानूंगा इन दोनों टीम्स के अगर कंपैरिजन करेंगे तो। तो इसीलिए Mehidy Hasan Miraz captain and Liton Das या फिर बसिल हमीद में से किसी एक को आप वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में देखेंगे, मैंने सैफुद्दीन को भी लिया है, मुस्तफिजुर रहमान को भी लिया है और इबादत हुसैन को भी लिया है। मेक नो मिस्टेक, सैफुद्दीन का सिलेक्शन काफ़ी कम है, सिर्फ तेरह परसेंट का सिलेक्शन है। लोग तस्किन अहमद को प्रेफर कर रहे हैं, बट तस्किन अहमद शायद से प्लेइंग इलेवन में ना ही खेले, ठीक है। अगर सैफुद्दीन फिट है तो फर्स्ट चॉइस सैफुद्दीन ही होने वाले हैं। यहाँ पे मुसद्दिक हुसैन को भी लिया है, but Mosaddek Hossain part time bowling डालते हैं। वो प्लेइंग इलेवन आने के बाद हमको देखना पड़ेगा कि कितना मेन बॉलर से खिला रहे हैं। अगर पाँच मेन बॉलर्स हैं तो सिक्स बॉलर फिर मुसद्दिक हुसैन होंगे, अगर ज़रूरत पड़ा तभी इनको प्रेफर किया जाएगा। अगर बांग्लादेश बैटिंग फर्स्ट करता है तो यहाँ पे अफीफ हुसैन को मैंने लिया है। अगर बांग्लादेश बैटिंग सेकंड करेंगे, शायद मैं अफीफ हुसैन के जगह किसी और बैटर को प्रेफर करूँगा। यूएई के तरफ से चार मेन प्लेयर्स मैंने लिया है, टॉप तीन चिराग सूरी, वसीम मोहम्मद और वृत्य अरविंद है, और यहाँ पे बसील हमीद जो आपको बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन देंगे। अच्छा, कुछ मेन ग्रैंड लीग प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, नूरुल हसन सिलेक्शन कितना परसेंट? नौ परसेंट। कौन है? बांग्लादेश टीम का कैप्टन है, ठीक है ना। अगर बैटिंग फर्स्ट करते हैं, नंबर छः पे आके हिटिंग कर सकते हैं, विकेट कीपिंग से आपको पॉइंट्स दे सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, बट ये टॉस के ऊपर होगा। और अगर रिस्क ले सकते हैं ग्रैंड लीग में, जो कि आपको लेना ही चाहिए, तो ही ग्रैंड लीग जीतेंगे आप, तो ही आप नूरुल हसन को ट्राई कीजिएगा, नहीं तो स्मॉल लीग में बिल्कुल नहीं, ठीक है ना। बाकी बैटिंग सेक्शन में आएंगे, देखिए यहाँ पे शोमो सरकार 80 परसेंट सिलेक्टेड है, शायद ना खेले, अगर खेलेंगे तो ठीक है, स्मॉल लीग में आप पिक कर लेना। बाकी चिराग सूरी ओपनिंग करेंगे, यूएई के पूरे बैटिंग ऑर्डर को देखेंगे ना, टॉप ऑर्डर में ये बैटिंग करेंगे, plus one of the best technically strong batters में से आते हैं, तो बिल्कुल आप ट्राई कीजिएगा, काफ़ी अच्छा करते हैं, स्पेशली चेजिंग करते हुए चिराग सूरी का कैरियर एवरेज ज़्यादा है। आफिफ हुसैन अगेन 50 परसेंट सिलेक्टेड है, मतलब 50 परसेंट जनता इनको लेके अब तक नहीं आए हैं। अब देखिए 50% जनता लेके नहीं आए हैं, पर ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं, टीम के वाइस कैप्टन हैं। और तो और ये अगर बैटिंग फर्स्ट होता है नीचे आके फिनिश करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। शब्बीर रहमान का 9% सिलेक्शन है। अगर शब्बीर रहमान टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, मेहदी हसन मिराज के जगह ओपनिंग करते हैं लिटन दास के साथ, और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट तब बन जाएंगे। वो playing 11 with batting order toss के बाद जब अनाउंस होगा तब हमें पता चल जाएगा एक्चुअली ओपनिंग कौन करने वाले हैं बांग्लादेश की तरफ से, ठीक है। आर्यन लकड़ा नंबर 4 नंबर 5 पे बैटिंग करेंगे, ठीक है, मतलब अटैकिंग, अ, बैटर है, बट जो इंटरनेशनल मैचेस होते हैं वहाँ पे यूएई से ये ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते हैं, बट डोमेस्टिक फॉर्मेट में हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन होते हैं। टी टेन ले लीजिए, टी ट्वेंटी ले लीजिए, डोमेस्टिक वाले, जहाँ पे ये 2 ओवर 4 ओवर डालते हैं, प्लस बैटिंग भी टॉप ऑर्डर में करते हैं। यहाँ पे ये, अ, बॉलिंग उतना खास नहीं डालेंगे, ठीक है। नजमुल हुसैन शांतो के बारे में बात करना चाहूँगा, जो कि नंबर 3 पे बैटिंग करेंगे। इनकंसिस्टेंट है, बस जि-, जिस दिन टिक गए ना क्रीज पे 40-45 रन आपको आराम से बना के दे सकते हैं, ठीक है। एक एंड को पकड़ के रखते हैं बेसिकली, तो इनको आप ग्रैंड लीग में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बाकी नीचे ये तीनों प्लेयर्स शायद फर्स्ट मैच में ना खेले। ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा जवर फरीद, जो कि पार्ट टाइम बॉलिंग डाल लेते हैं। अगर खेलेंगे और एज अ फिफ्थ बॉलर खेलते हैं तो 4 ओवर कंप्लीट डालेंगे। बैटिंग से ये 10-15 रन बना के आपको दे सकते हैं। काशिफ दाऊद अगर शुरुआत में ही आप ओपनिंग, अ, सॉरी विकेट एक्सपेक्ट कर रहे हैं यूएई के तरफ से, मतलब यूएई विकेट लेगा, बांग्लादेश के टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट 2 बैटर को जल्दी आउट करेगा, उसमें काशिफ दाऊद का रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। ये नए बॉल से विकेट निकालते हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे इबादत हुसैन आपको दिखेगा। आपको याद ही होगा श्रीलंका के अगेंस्ट बांग्लादेश का जो सर्वाइवल वाला मैच था, वहाँ पे आके सीधा 3 विकेट निकाल के गए थे। सिर्फ 14% सिलेक्शन है, फ़र्क नहीं पड़ता, इंटेंट इनका काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, तो बिल्कुल विकेट निकाल सकते हैं। मायप्पन 16% सिलेक्शन, बहुत ही बेहतरीन लेग ब्रेक बॉलर हैं, first choice leg break bowler आप कह सकते हैं पूरे यूएई टीम का, बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे जाहूर खान, जिनके बारे में बात कर रहा था, अगर यूएई बॉलिंग फर्स्ट करते हैं ध्यान दीजिएगा, डेथ ओवर्स में डालता है ये बंदा, ठीक है ना। 4% सिलेक्टेड है। मैं हमेशा बोलता हूँ Zahoor Khan while bowling first, जो भाई मेरे वीडियो को देखते हैं उनको पता होगा, जब जब मैं यूएई के मैचेस चाहे डोमेस्टिक हो चाहे इंटरनेशनल कवर करता हूँ, जाहूर खान मेरे टीम में होते ही हैं जब जब यूएई बॉलिंग फर्स्ट करते हैं। अहमद रज़ा, सिलेक्शन कितना परसेंट है यहाँ पे, 19%। टीम के main left arm orthodox spinner है, हमेशा विकेट्स में रहते हैं, प्लस, अ, एक्स कैप्टन भी है, ठीक है, इसके पहले यही कैप्टन थे। सिर्फ 19% सिलेक्शन, ध्यान दीजिएगा। सैफुद्दीन जो कि नए बॉल से विकेट निकालते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे अगर बांग्लादेश बॉलिंग फर्स्ट करता है तो। फ्रेश पिच पे नए बॉल के साथ और भी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, जैसे कि दीपक चहर होते हैं नए बॉल के साथ फ्रेश पिच पे, उसी तरीके का बॉलर है, नीचे आके हिटिंग भी कर लेते हैं दीपक चहर के तरह, ठीक है। यहाँ पे शोरीफुल इस्लाम शायद ना खेले, अगर खेलते हैं तो one of the main important pacers और मेरे वन ऑफ द पसंदीदा खिलाड़ी हैं बांग्लादेश के टीम के तरफ से बॉलिंग सेक्शन में, क्योंकि ये पेस में काफ़ी अच्छा वेरिएशन करते हैं, बट रिसेंटली इनका फॉर्म उतना खास नहीं रहा है, ना ही उनका जो एशिया कप है उतना खास गया था। हसन महमूद है जो कि, अ, बॉलिंग ऑलराउंडर है, शायद फर्स्ट मैच को मिस करेंगे। बाकी नासुम अहमद, क्यों ये मैचअप बना सकते हैं मैं आपको ऑलरेडी बता दिया, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, यूएई के टॉप चार जो है राइट हैंड बैटर्स हैं, तो उनके सामने सीधे सीधे मैचअप बनता है, दस परसेंट सिलेक्शन है, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों अब तक हमने ये बात किया कि ग्रैंड लीग के प्लेयर्स कौन हो सकते हैं। ये आपके स्क्रीन के ऊपर टोटल जो ग्रैंड लीग प्लेयर्स हैं जिनके बारे में हमने अभी बात किया ये सारे हैं, ठीक है। कौन कब परफॉर्मेंस कर सकता है, किसको कब लेना है कब नहीं, सब कुछ मैं आपको समझा दिया। अगर आप फिर से एक बार वीडियो देखोगे और लिखते हुए जाओगे तो आपको सब कुछ याद हो जाएगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। नहीं तो मैंने बहुत सारे प्लेयर्स के बारे में बात किया है, कब किसको लेना है वो ज़्यादा अच्छे से समझिएगा, हो सके तो लिख लीजिएगा अगर कंफ्यूजन फील हो तो, ठीक है। बाकी फाइनल अपडेट Telegram में ही मिलेगा। Telegram चैनल का लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में एकदम ऊपर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं, ठीक है।